हाय, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ इन खबर और मैं विष्णु शर्मा बात करूंगा MeToo कैंपेन की, जो बॉलीवुड में और मीडिया में बड़ी तेज़ी से चल रहा है। ढेर सारे सेलिब्रिटी पत्रकार और ढेर सारे सेलिब्रिटी फिल्मकार, एक्टर्स इसकी चपेट में आते जा रहे हैं। राज खुल रहे हैं, तमाम सारे जो आवाज़ें दबी हुई थी वो खुलकर सामने आ रही हैं। ऐसे में बॉलीवुड के लोगों ने इनको जो यौन शोषण के आरोप में फंसे हैं लोग, उनको सज़ा देने का अपना एक तरीका ढूंढा है। वो तरीका क्या है, इसकी एक, एक झलक कल ऋतिक रोशन ने दी थी। ऋतिक रोशन ने एक स्टेटमेंट जारी किया कि कैसे विकास बहल, जो उनकी फिल्म सुपर थर्टी के डायरेक्टर हैं, उनके साथ क्या करना है। वो उनको प्रोड्यूसर से बात की है कि आरोप सही पाए जाएं तो उनके साथ काम नहीं करेंगे और स्ट्रॉन्ग एक्शन लिया। इसी में इसी कड़ी में अगर आप आगे जाते हैं तो एक Film Festival है मामी, जो जियो ना उसको एक तरह से सपोर्ट करता है, जियो MAMI Film Festival के नाम से हर साल होता है बॉम्बे में। बड़े बड़ी हस्तियां उसके साथ जुड़ी हुई हैं, तमाम राजकुमार हिरानी, आमिर खान जैसे लोग जूरी में रहते हैं। उस MAMI Film Festival को होना है पच्चीस अक्टूबर से एक नवंबर तक। उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी किया है अपने ट्विटर अकाउंट पे, फेसबुक अकाउंट पे, कि कैसे जो लोग यौन शोषण में फंसे हुए हैं और MeToo कैंपेन के तहत जिनके नाम आए हैं और कहीं ना कहीं वो लोग जो साबित हो चुके हैं, क्योंकि उन्होंने या तो माफ़ी मांगी है या कहीं ना कहीं उस पर सफाई दी है कि कैसे एडमिट भी किया है, ऐसे लोगों की फिल्में MAMI Film Festival में नहीं दिखाई जाएंगी। इनमें से दो फिल्में जो पहले से स्क्रीन होना तय थी, एक Rajat Kapoor की थी, दूसरी A I B यानी ऑल इंडिया बकचोद की। पहला पहला जो प्रोडक्शन था चिंटू का बर्थडे, वो उसमें दिखाई जानी थी। तन्मय भट्ट ने बाकायदा उसके लिए ट्वीट किया था, वो बहुत खुश था तन्मय भट्ट कि इस फिल्म को, उनकी पहली फिल्म को उसमें दिखाया जाएगा, हालांकि वो खुद डायरेक्टर नहीं था इस फिल्म का। तो ऐसे में इन दोनों फिल्मों की स्क्रीनिंग अब इसमें नहीं होगी। ये साफ साफ मैसेज है, साफ साफ सजा है Rajat Kapoor के लिए भी और A I B के लिए भी कि उनके जो लोग या खुद Rajat Kapoor फंसे इन यौन शोषण के आरोपों में, उन्होंने माना भी। तीन A I B सदस्यों को अब तक निकाला जा चुका है। ऐसे में ये एक बहुत कड़ा कदम है और शायद मैसेज देगा बॉलीवुड के बाकी प्रोडक्शन हाउसेज को भी कि जो ऋतिक रोशन ने किया, जो MAMI Film Festival की आयोजन कमेटी ने किया, ऐसे निर्णय और लिए जाएं तो शायद शायद एक कड़ा मैसेज जाएगा और बाद में ऐसी घटनाएं रुक सकेंगी। इस तरह की तमाम दिलचस्प खबरों को देखने के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज़, सब्सक्राइब करें इन खबर। Thank you, नमस्कार।